हेलो स्टूडेंट्स, तो विधानसभा में जो भर्तियाँ हुई थी उसके संबंध में आज आया है बैकडोर भर्ती, 205 कर्मी अब तक किए गए बाहर। ठीक है, तो जो ऋतु खंडूरी जी के द्वारा निर्णय लिया गया था उसमें इनको तत्काल नौकरी से निकाल दिया गया था, जो कि सिफारिश पर, ज़्यादातर इसमें से सिफारिशी पत्र के आधार पे इनको ज्वाइनिंग मिली हुई थी, है ना। तो अभी तक जो है 205 कर्मचारियों को बाहर का रास्ता दिखाया गया। अभी 45 और कर्मचारी हटाने के लिए कार्रवाई चल रही। विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट पर विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूरी भूषण ने 2016 से 22 के बीच तदर्थ आधार पर हुई भर्तियों को रद्द किया था। प्रदेश सरकार ने इन भर्तियों, इस भर्तियों को रद्द करने की अनुमति दी, जिसके बाद सचिवालय ने तदर्थ आधार पर 228 और उपनल के माध्यम से 22 कर्मचारियों को हटाने की कार्रवाई शुरू की है। अब 205 कर्मचारियों को सेवा समाप्त करने के पत्र जारी किए जा चुके हैं। बुधवार को 17 कर्मचारियों को पत्र भेजे गए। ठीक है, तो 2016 में कांग्रेस सरकार के समय भी हुआ था, भर्ती भी थी, उसके बाद भाजपा सरकार के समय भी हुई है, सबके समय हुई है। तो जो भी हो, देखो जो एक आम अभ्यर्थी होता है वो एक लंबी समय से तैयारी करता रहता है छोटे छोटे पदों के लिए भी, है ना। और यहाँ पे इनको जो है केवल एप्लीकेशन लिख के ही समीक्षा अधिकारी लेवल सेवन जैसे पद दे दिए गए। ठीक है, और आप उनकी एप्लीकेशन देखोगे तो आपको लगेगा कि कैसे वो एप्लीकेशन लिखी है, और केवल इस योग्यता के आधार पर किसी को ऐसा पद दिया जाना। तो जो अगर इस प्रकार के कहीं पद होते भी हैं कॉन्ट्रैक्ट आदि के, तो जो रिटर्न एग्जाम्स की मेरिट में बच्चे बाहर हो जाते हैं या डाउन में रहते हैं, वहाँ से भी ये पद भरे जा सकते हैं। ठीक है, कम से कम वो छात्र वो होगा जो मतलब भर्ती की मेरिट में नहीं आ पाया या उससे थोड़ा नीचे है, है ना। तो सरकार के पास बहुत विकल्प होते हैं, लेकिन ये जो सेटिंग वाला सिस्टम है अभी फ़िलहाल के लिए ये ख़त्म हुआ है, तो बहुत अच्छी बात है। आगे देखते हैं उत्तराखंड में लिंगानुपात के बारे में कि बाल लिंगानुपात जो है उसमें थोड़ा सुधार आया है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार जो है पहले से बाल लिंगानुपात उत्तराखंड में अधिक हुआ है। बाकी तो जो नई जनगणना होगी उसमें ही पता चलेगा। ठीक है, अगली जो खबर है इंपॉर्टेंट, राजस्व पुलिस व्यवस्था समाप्त करने का आदेश क्यों नहीं माना। 2018 में उत्तराखंड हाईकोर्ट ने एक आदेश दिया था जिसमें कहा गया था कि राजस्व पुलिस व्यवस्था जो है उसको समाप्त किया जाए। ठीक है, जिसको हम पटवारी व्यवस्था भी बोल देते हैं, क्योंकि पर्वतीय क्षेत्रों में जो है पटवारी ही पुलिस का कार्य करते हैं। राजस्व पुलिस की व्यवस्था जो आप जानते ही हो अठारह सौ चौहत्तर से जो व्यवस्था आई थी, लेकिन आज वो व्यवस्था कैसे काम कर रही है तो आपने अंकिता भंडारी वाले केस में देखा किस तरह पटवारी ने जो है चार पाँच दिन तक ऐसी केस को घुमाता रहा और कोई कार्रवाई नहीं की गई। सिविल पुलिस के हाथ में केस आते ही चौबीस घंटे में जो है सारे आरोपी जो है गिरफ्तार हो गए थे, है ना। तो ये इसलिए जो है पुलिस वाली जिम्मेदारी जो है वो हटाई जा सकती है या जो भी आगे समीक्षा होगी इस प्रकार से हो सकता है।
अगली जो महत्वपूर्ण खबर है कि भारत के जो दूसरे सीडीएस बने हैं अनिल चौहान, ये भी पौड़ी जिले के हैं और प्रधानमंत्री ने दोबारा से उत्तराखंड के सपूत पर भरोसा जताया है। ठीक है, इससे पहले जनरल जो रावत थे वो भी यहीं के थे, पौड़ी के। भारतीय सेना में 40 साल की सेवा जो है अपनी दे चुके हैं लेफ्टिनेंट जनरल चौहान। ठीक है, सेवानिवृत्त है और अब इनको सीडीएस जैसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई है। इन्होंने एक इम्पोर्टेंट बुक भी लिखी है परमाणु हमले पर, सीडीएस जो after web of nuclear attack नाम से किताब भी लिखी है इन्होंने। ठीक है, इसके अलावा जो खबर है आज की, अंकिता के जो परिजन हैं, स्वजन हैं, उन्हें 25 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देगी सरकार। ठीक है, तो ये मुख्यमंत्री जी का ऐलान है, धामी जी का। अंकिता हत्याकांड में मामले में आरोपितों के अधिवक्ता ने अदालत में दाखिल जमानत का प्रार्थना पत्र बुधवार को वापस ले लिया। तीन दिन पहले अधिवक्ता ने यह प्रार्थना पत्र दिया था, जिस पर आज सुनवाई होनी थी। तो इस प्रकार के मुद्दों में जो है सभी को एकजुट होना चाहिए, जिससे सख्त से सख्त सज़ा का एक उदाहरण बन सके समाज के सामने, और फिर कोई ऐसा किसी गरीब लड़की के साथ ऐसा करने की हिम्मत ना करे। ठीक है, और इसी केस में एक और खबर है कि आरोपितों, आरोपियों की रिमांड पर फैसला आज होगा। पुलिस कस्टडी दी जाती है या नहीं दी जाती है, और पटवारी भी जांच के दायरे में। ठीक है, जो पटवारी है उसके द्वारा भी सही ढंग से काम नहीं किया गया, इसी वजह से निलंबित किया गया है। तो अगर वो सही ढंग से काम करता तो इस घटना का खुलासा पहले ही हो जाता या घटना को रोका भी जा सकता था। जो भी व्यक्ति देखो सरकारी पदों पर पहुंचते हैं जिम्मेदार, तो उन्हें अच्छे से काम करना चाहिए। अगर पैसा ही कमाना है तो फिर तो बहुत तरीके हैं, है ना। आप इलीगल प्रॉपर्टी डीलिंग कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कुछ गलत गलत कामों से भी लोग पैसे का अर्जन करते हैं। लेकिन अगर आपने किसी सरकारी पद पे जा रहे हो जिससे लोगों का हित प्रभावित हो सकता है, तो अब आपको अच्छा ही काम करना चाहिए। अभी के लिए इतना ही है, धन्यवाद।